Hello everyone, welcome to Merasyllabus. आज की जो लेक्चर है उसमें हम क्वेश्चन नंबर फिफ्थ अपना कंप्लीट करेंगे। तो देखते हैं फिफ्थ क्वेश्चन क्या कहता है बच्चों कि हमें फैक्टराइज करना है। तो अभी जो लास्ट क्वेश्चन हमने देखा था उसमें हमें स्क्वायर की टर्म थी, तो यहाँ पे इन्होंने क्या दिया, यहाँ पे इन्होंने दिया पी एक्स, क्या दे दिया, x cube minus two x square minus x plus two, ये दे रखा है। हमें इसके फैक्टर करने हैं। तो सबसे पहले आपको याद रखना है इसकी हाईएस्ट डिग्री कितनी है, थ्री है। तो इसके फैक्टर भी कितने बनेंगे, तीन फैक्टर बनेंगे। ठीक है, तो तीन फैक्टर तो दो फैक्टर तो हम कर लेते थे कि जो मिडल टर्म है उसको हम देख लेते थे कि प्लस माइनस करके और मल्टीप्लाई करके क्या लाना है, यहाँ पे नहीं पता लगेगा। तो इसमें आप लोगों को क्या करना है, यूजिंग ट्रायल मेथड। ठीक है, ट्रायल मेथड यूज करना है। इसमें क्या करना है, जो कांस्टेंट टर्म होती है, तो कांस्टेंट क्या है, टू है ये। तो इसके फैक्टर देखो क्या है, इसका फैक्टर वन हो गया और टू हो गया, क्योंकि टू जो है वो किस किस की टेबल में आता है, एक तो वन की टेबल में आता है, एक टू की टेबल में आता है। ठीक है, तो वन हो गया मतलब प्लस का वन है। तो ये देखो ऐसे करना है आपको, x प्लस वन, अब हमें पता है अगर वो इसका फैक्टर है तो इसको जीरो करेगा रिमाइंडर, तो x क्या बच जाएगा, माइनस वन, ये बचा। तो अब देखो करके देखते हैं, तो ये p of minus one कितना आता है, माइनस वन की cube, two into minus one का स्क्वायर माइनस वन प्लस टू, यही आ गया। माइनस वन की क्यूब क्या होती है, माइनस वन होती है, माइनस वन का स्क्वायर प्लस वन, और ये माइनस टू हो गया, ये प्लस वन हो गया, ये प्लस टू हो गया, तो ये कट के कितना आ रहा है, जीरो आ रहा है। That means x plus one इसका फैक्टर हो गया, क्योंकि x प्लस वन इसका फैक्टर कैसे है, क्योंकि x की वैल्यू हमने माइनस वन रखी और माइनस वन रखी तो पी एक्स क्या आ गया हमारा, जीरो आ गया। तो x प्लस वन क्या हो गया बच्चों, x प्लस वन फैक्टर हो गया, फैक्टर ऑफ पी एक्स, और पी एक्स हमारा क्या दे रखा है, ये दे रखा है। अब हमें बचे हुए जो दो रिमाइंडर हो रहे हैं, तो एक फैक्टर तो ये आ गया, हमें दो रिमाइंडर और चाहिए। तो आपको क्या करना है, जो x प्लस वन आया है, ठीक है, मैं एक बार नेक्स्ट स्लाइड कर लेता हूँ। अब जो हमारी x cube minus p x function था, जो two x square minus x plus one, और x प्लस वन हमने देखा कि इसमें रखते हैं तो जीरो आ रहा है, तो ये इसका फैक्टर है। तो अब हम क्या कर लेंगे बच्चों, इस इक्वेशन को क्वाड्रेटिक बनाने के लिए इसको x प्लस वन से डिवाइड दे देंगे। डिवाइड क्यों दे रहे हैं, क्योंकि हमने देखा कि x प्लस वन से माइनस वन रख रहे हैं तो ये फंक्शन जीरो आ रहा है। डिवाइड कैसे देते हैं, हमें जो ये है इससे मैच करना है, तो x क्यूब है, इसको x क्यूब बनाना है, तो क्या करना पड़ेगा, x स्क्वायर से डिवाइड देना पड़ेगा। तो x स्क्वायर हो गया यहाँ पे प्लस एक्स क्यूब, माइनस करेंगे तो ये तो कैंसिल आउट हो जाएगा, ये माइनस का थ्री एक्स स्क्वायर हो गया और ऊपर से ले लिया हमने एक्स। अब देखो इसको थ्री एक्स स्क्वायर दे रखा है, इसको थ्री एक्स स्क्वायर बनाना है, तो क्या करेंगे, माइनस का थ्री और एक्स से मल्टीप्लाई कर देंगे, तो ये क्या हो गया, माइनस का थ्री एक्स, और ये क्या हो गया थ्री एक्स स्क्वायर, तो थ्री माइनस के थ्री एक्स को थ्री एक्स से मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या जाएगा, minus three x square plus और ये प्लस, तो ये क्या हो गया, कैंसिल आउट हो गया, और ये क्या बच गया, टू एक्स बच गया। ऊपर से क्या ले लिया हमने, प्लस टू ले लिया। अब हमारा किस पे जाएगा, हमारा जाएगा टू एक्स बनाना है तो टू से मल्टीप्लाई कर देंगे, तो ये टू और ये टू एक्स, ये क्या आ गया, जीरो बच गया। तो अब हमारे पास क्या आ गई, क्वाड्रेटिक इक्वेशन आ गई, और क्वाड्रेटिक इक्वेशन के हमें बनाने आते हैं कैसे कि मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आना चाहिए, मल्टीप्लाई करेंगे तो टू आना चाहिए, और अगर हम ऐड करेंगे तो कितना आना चाहिए, माइनस का थ्री। तो देखो अगर एक को टू ले लूँ, एक को वन ले लूँ, मल्टीप्लाई कर रहे हैं तो क्या आ रहा है, टू आ रहा है, और ऐड करेंगे तो थ्री ऐड करेंगे, लेकिन हमें चाहिए माइनस का थ्री, तो ये भी माइनस का लेना पड़ेगा, ये भी माइनस का, तो ये भी माइनस का और ये माइनस माइनस को भी मल्टीप्लाई करेंगे तो प्लस का ही टू आता है। तो क्या बन गया, x square minus three x को क्या लिखेंगे, minus two x minus x plus two, ऐसे लिख दिया हमने। तो एक्स कॉमन ले लो यहाँ से, क्या बच गया, एक्स माइनस टू, यहाँ से वन कॉमन ले लो तो क्या बच गया, एक्स माइनस टू। अब एक्स माइनस टू कॉमन आ गया तो क्या बच गया, एक्स माइनस वन, यही बच गया। तो यहाँ से दोनों को जीरो रख के देख लो, तो x minus two को जीरो रखेंगे, एक बार x minus one को जीरो रखेंगे, तो ये क्या बन गया, प्लस का टू, और ये क्या बच गया, वन। तो हमारे पास फैक्टर कौन कौन से आ गए, फैक्टर हो गए हमारे पास तीन फैक्टर बन गए। तो एक तो हमारा यही था जो था, फिर एक हमारे पास ये आ गया x minus two और एक ये आ गया x minus वन, ठीक है। तो तीन फैक्टर कौन कौन से हो गए, फैक्टर्स हमारे पास क्या आ गए बच्चों, x minus two, x minus one और एक क्या था x प्लस वन, ये थे, ये हमारे फैक्टर हो जाएंगे। ऐसे ही हमारा सेकंड देखते हैं। तो सेकंड में भी क्या करना है आपको, देखो पी एक्स क्या दे दिया इन्होंने, x की power three minus three x की power two minus nine x minus five. तो ये भी थ्री की पावर में है, तो हमें क्या करना है, जो कांस्टेंट है, कांस्टेंट क्या है, माइनस फाइव है, तो इसका भी फैक्टर क्या होता है, ठीक है। तो ये हमारा हो गया, कांस्टेंट ले लिया हमने फाइव, तो इसका भी क्या फैक्टर हो गया, अगर एक तो एक फैक्टर होता है, एक फाइव की टेबल में फाइव आता है, एक एक की टेबल में, तो वही है एक्स प्लस वन, और इसको हम जीरो रख लेंगे, तो क्या हो गया, एक्स की वैल्यू क्या आ जाएगी, माइनस वन। तो अब देखो p अगर माइनस वन हम निकालें तो ये क्या जीरो आता है, कौन सा मेथड यूज करके, यूजिंग ट्रायल मेथड, ठीक है।
क्या आ गया, माइनस वन रखेंगे तो माइनस वन की cube, minus three into minus one का square, minus nine into minus one minus five, क्या बच गया, माइनस का ये तो माइनस वन हो जाएगा, ये भी माइनस थ्री हो जाएगा, ये प्लस का नाइन हो जाएगा और ये माइनस का फाइव, तो माइनस फाइव माइनस थ्री कितना हो गया, minus eight minus one minus nine, तो माइनस नाइन प्लस नाइन क्या आ गया, जीरो आ गया। That means x plus one इसका फैक्टर हो गया। यस, क्यों, क्योंकि माइनस वन की वैल्यू रखते हैं तो ये क्या आ रहा है, रिमाइंडर जीरो आ रहा है, तो एक फैक्टर ये हो गया। अब इस फैक्टर से इसको डिवाइड कर देंगे, किसको, इससे। तो नेक्स्ट टेबल देखते हैं एक बार, नेक्स्ट स्लाइड। अब डिवाइड कर लेंगे, क्यों, क्योंकि इसको क्वाड्रेटिक बना देंगे, ये डिवाइड करने से क्वाड्रेटिक एक इक्वेशन आ जाएगी। तो सबसे पहले क्या आ जाएगा, x है यहाँ पे x cube है, तो हमें एक्स स्क्वायर से करना है, तो एक्स स्क्वायर से करेंगे, एक्स स्क्वायर को वन से करेंगे तो एक्स स्क्वायर आ जाएगा, प्लस प्लस एक्स को एक्स स्क्वायर से करेंगे तो एक्स क्यूब आ गया, माइनस करके देख लो, माइनस से जीरो हो जाएगा और माइनस का थ्री एक्स स्क्वायर और माइनस का एक्स स्क्वायर तो माइनस का फोर एक्स स्क्वायर, ऊपर से क्या ले लिया नाइन एक्स, ठीक है। अब यहाँ पे फोर एक्स स्क्वायर माइनस का बनाना है तो फोर एक्स से करेंगे तो फोर एक्स स्क्वायर, तो माइनस फोर एक्स से कर देंगे, माइनस फोर एक्स से करेंगे तो माइनस फोर एक्स और माइनस का फोर एक्स स्क्वायर, यही आ गया। सब्ट्रैक्ट कर लो, साइन चेंज हो जाते सब्ट्रैक्ट करने से, ये जीरो बन गया और ये बच गया प्लस का फाइव एक्स, माइनस का फाइव एक्स सॉरी, ऊपर से क्या ले लिया माइनस फाइव, तो अब किस पे चला जाएगा, माइनस का फाइव पे, तो क्या बच जाएगा माइनस का फाइव एक्स और माइनस का फाइव। जब इसको सब्ट्रैक्ट करेंगे तो क्या बच जाएगा जीरो। दैट मीन्स ये करने से हमारा क्या आ गया, हमारे पास एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन आ गई। तो क्वाड्रेटिक इक्वेशन में क्या है कि जब हम ऐड करें तो हमारे पास क्या आना चाहिए माइनस का फोर, मल्टीप्लाई करें तो क्या आना चाहिए माइनस का फाइव, यही आना चाहिए। तो इसका देखो अगर मैं फोर और एक दोनों को ऐड करूं तो फाइव आ रहा है, यही है ना, लेकिन हमारा क्या आना चाहिए फोर आना चाहिए। तो अगला अगर हम इसको बनाएं, इसको तो कर दें फाइव और एक वन ले लें, तो फाइव और वन को अगर हम ऐड करें कैसे, तो इसको तो हम माइनस का रख दें, इसको प्लस का रख दें, तो माइनस का फोर आ रहा है और मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आ रहा है माइनस फाइव को प्लस वन से करेंगे तो कितना आ रहा है माइनस फाइव, यही तो चाहिए। तो क्या फैक्टर बने एक्स स्क्वायर, एक तो ले लिया माइनस का फाइव एक्स और प्लस का वन एक्स, यही बन गया, माइनस का फाइव दे रखा है ये लिख दिया। तो यहाँ से एक्स कॉमन ले लो, तो एक्स माइनस फाइव, यहाँ से वन कॉमन ले लिया एक्स माइनस फाइव, तो यहाँ से एक्स माइनस फाइव कॉमन ले लिया, क्या बच गया एक्स प्लस वन बच गया अंदर, दोनों को जीरो के, तो देखो जीरो रखने की भी जरूरत नहीं, आपको फैक्टर यहाँ से पता लग गया। तो फैक्टर्स क्या क्या आ गए, X minus five, x plus one और एक आपने एक्स प्लस वन सोल्व करा था, ये तीन फैक्टर हो गए, ठीक है। ये आपका सेकंड हो जाता है। ऐसे ही थर्ड है, तो थर्ड में भी आपको क्या करना है कि इसका जो कांस्टेंट है वो क्या है, ट्वेंटी है, तो, तो आपको क्या करना है, ट्वेंटी है, ट्वेंटी को एक बार एक ही टेबल में आता है, एक ट्वेंटी के में आता है, तो हम x प्लस वन से ट्राई कर लेंगे। अगर इसको जीरो रखेंगे तो x क्या आ जाएगा, माइनस वन। तो यूजिंग ट्रायल मेथड चेक करेंगे कि x प्लस वन इसका फैक्टर है या नहीं है। तो पी एक्स हमारा क्या है, x cube plus thirteen x square plus thirty two x plus twenty. अब हमें p माइनस वन निकालना है यहाँ से, ठीक है, तो माइनस वन रख दो, माइनस वन की cube plus thirteen into minus one का square plus thirty two into minus one plus twenty. ये क्या आ गया, माइनस वन प्लस का थर्टीन या माइनस थर्टी टू और प्लस ट्वेंटी। तो प्लस का ट्वेंटी और प्लस का थर्टीन क्या हो गया, थर्टी थ्री, और माइनस का वन और माइनस का थर्टी टू, माइनस के थर्टी थ्री, तो ये क्या आ जाएगा, जीरो आ जाएगा, क्योंकि थर्टी टू प्लस के हैं, थर्टी थर्टी थ्री माइनस के हैं और थर्टी थ्री प्लस के हैं, तो जीरो आ गया। दैट मीन्स एक फैक्टर तो हमारा क्या हो गया, एक्स प्लस वन। अगर ये इसका फैक्टर है तो इससे अगर हम इसको डिवाइड दें तो पूरा कंप्लीट रिमाइंडर जीरो बचना चाहिए। तो नेक्स्ट स्लाइड में हम यही करेंगे, ठीक है। तो डिवाइड करेंगे, डिवाइड करो तो सबसे पहले एक्स स्क्वायर पे चला जाएगा। आप लोगों को इतना करते तो पता तो लग ही गया हो गया। तो ये क्या आ गया, x square plus x cube, करके देख लेना एक्स स्क्वायर से माइनस करेंगे तो ये क्या आ जाएगा, ये तो जीरो बच गया और इधर क्या बच गया, प्लस का ट्वेल्व एक्स स्क्वायर, ऊपर से क्या ले लिया, प्लस थर्टी टू एक्स। अब क्या ट्वेल्व एक्स पे चला जाएगा तो क्या बच गया, यहाँ पे तो ट्वेल्व एक्स आ गया, बीच में प्लस है तो प्लस ट्वेल्व एक्स को एक्स से करेंगे तो क्या आ गया, ट्वेल्व एक्स स्क्वायर आ गया। फिर ये माइनस करेंगे तो ये तो बच गया जीरो और ये बच गया प्लस का ट्वेंटी एक्स, ऊपर से क्या ले लिया ट्वेंटी, तो प्लस किस पे चला जाएगा, ट्वेंटी पे चला जाएगा। तो ये क्या आ गया, ट्वेंटी एक्स प्लस ट्वेंटी आ जाएगा, माइनस माइनस रिमाइंडर क्या बच गया, जीरो। लेकिन ये ऐसा करने से हमारे पास क्या आ गया, एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन आ गई। अब इसके फैक्टर बना लो, तो मल्टीप्लाई करेंगे तब तो हमारे पास क्या आना चाहिए ट्वेंटी, और डिवाइड ऐड करेंगे तो हमारे पास क्या आना चाहिए ट्वेल्व। तो ऐसे कौन कौन से बनेंगे, क्या बनेंगे, एक तो टेन बन जाएगा, अगर हम एक टेन ले लें एक टू ले लें तो मल्टीप्लाई कर रहे हैं तो दोनों को क्या आ रहे हैं बीस आ रहे हैं, अगर ऐड कर रहे हैं तो हमारे पास ट्वेल्व भी बन रहा है, ठीक है बन गया। तो क्या लिखेंगे, एक्स स्क्वायर और plus ten x plus two x और प्लस ट्वेंटी, तो ये एक्स कॉमन आ जाएगा, यहाँ से एक्स प्लस टेन बच गया, यहाँ से टू कॉमन ले लो, एक्स प्लस टेन बच गया, x plus ten common ले लेंगे तो ये क्या बच गया, एक्स प्लस टू बच गया। तो हमारे पास तीन फैक्टर कौन कौन से हो गए बच्चों, एक तो ये हो गया, एक ये हो गया और एक आपने एक्स प्लस वन स्टार्टिंग में निकाला था ये वाला, ठीक है। तो ये तीन फैक्टर कंप्लीट हो गए। फिफ्थ का फोर्थ ऑप्शन देखो बच्चों, वही है, क्या दे रखा है, कांस्टेंट यहाँ पे क्या है, तो हमने क्या सीखा है, हमने तो सिंपल सीखा है कि जो कांस्टेंट होती है, तो कांस्टेंट यहाँ पे क्या है, माइनस वन, तो हम इसको माइनस को छोड़ो वन ले लो, यहाँ पे कांस्टेंट लेना है केवल, तो वन किसकी टेबल में आता है, तो वन की में ही आता है। तो x प्लस वन, अगर हम x को क्या रखेंगे, जीरो, तो यहाँ पे बच्चों देखो x मत लेना, क्यों, क्योंकि जो हमारा फंक्शन है वो किसकी टर्म में है, वो y की टर्म में है, x तो है नहीं y के, तो इसको x प्लस वन की जगह क्या ले लेंगे हम, y प्लस वन को जीरो रख लो, तो y क्या आ गया है हमारे यहाँ, माइनस वन आ गया। That means p of x लिखते थे, p of y हो गया, तो two y cube plus y square minus two y minus one. अब हम क्या रखेंगे, p of minus y, minus one क्यों, y की वैल्यू क्या है माइनस वन, तो टू इंटू माइनस वन की क्यूब प्लस माइनस वन का square two into minus one minus one. Solve करो, क्या आया, माइनस का टू प्लस का वन और प्लस का टू और माइनस का वन, तो माइनस का टू प्लस का टू जीरो, प्लस का वन माइनस का वन क्या आ गया, जीरो आ गया। That means y plus one, ठीक है, ये इसका फैक्टर है, तो फैक्टर है तो इसको डिवाइड कर लेंगे नेक्स्ट स्लाइड में। डिवाइड करेंगे तो क्या आएगा, हमें क्या लाना है, टू वाई क्यूब लानी है, तो y तो हमारे पास ऑलरेडी है, तो हम टू वाई से डिवाइड करेंगे, तो प्लस का टू वाई स्क्वायर से करेंगे बच्चों क्योंकि क्यूब लानी है, तो ये क्या हो जाएगा प्लस का टू वाई स्क्वायर और ये क्या बच गया टू वाई क्यूब, सब्ट्रैक्ट कर लो, ये जीरो बच गया, ये बच गया माइनस का वाई स्क्वायर, ठीक है, ऊपर से क्या ले लिया माइनस का टू वाई ले लिया, तो अब हमें वाई स्क्वायर बनाना है, वाई तो हमारे पास है तो किससे माइनस का वाई से चला जाएगा, तो वाई माइनस का वाई स्क्वायर सब्ट्रैक्ट करेंगे प्लस का बन जाएगा, ये भी प्लस का, तो ये क्या आ गया जीरो, ये क्या बच गया माइनस का वाई, ऊपर से क्या ले लिया माइनस का वन, तो फिर किस पे चला गया माइनस के वन पे चला जाएगा, तो माइनस वन और माइनस वाई सब्ट्रैक्ट करेंगे तो साइन चेंज हो जाते हैं, रिमाइंडर क्या आ गया जीरो आ गया। अब हमारे पास आ गई एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन। मैंने क्या बताया था, अगर वन होता है तो ठीक है, अगर टू और कुछ है तो ये क्या करेंगे, इसको मल्टीप्लाई करेंगे, तो हमें मल्टीप्लाई करें तब तो क्या चाहिए टू चाहिए, ऐड करें तब क्या चाहिए हमें माइनस वन चाहिए, तो एक हम टू ले लेते हैं एक वन ले लेते हैं, ठीक है। तो ऐड करेंगे तो माइनस वन चाहिए, तो मतलब बड़े वाला माइनस का आएगा और छोटे वाला प्लस का आएगा, तो ये भी माइनस का हो जाएगा, ठीक है। तो हमारे फैक्टर क्या बने टू वाई स्क्वेयर माइनस का टू वाई प्लस का वाई और माइनस का वन, कॉमन ले लो, यहाँ से टू वाई कॉमन आ गया तो वाई माइनस वन बच गया, प्लस का वन कॉमन ले लो वाई माइनस वन बच गया, टू वाई प्लस वन क्योंकि y माइनस वन कॉमन, ठीक है। तो एक फैक्टर ये आ गया, एक फैक्टर ये आ गया और एक फैक्टर ऑलरेडी हमारे पास y प्लस वन है। तो ट्रायल मेथड से तीनों फैक्टर आ गए। यहाँ पे हमारी बच्चों exercise 2.4 कंप्लीट हो जाती है। और आप लोगों को जो फिफ्थ क्वेश्चन है उसको थोड़ा ध्यान से करना है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपके एग्जाम में आ भी सकता है, छः नंबर में आएगा, अगर आएगा तो आप बहुत ईजी से कर पाओगे। तो नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो अगले लेक्चर में स्टार्ट करेंगे एक्सरसाइज। तब तक के लिए गुड बाय।